नमस्कार दोस्तों, civil Gyaan में आपका स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में बात करते हैं कि जब हमारे पास में excavation Depth नहीं दी हुई हो किसी कलवर्ट की, उस केस में हम लोग excavation Depth कैसे अडॉप्ट करें। ये मैं box culvert की ही बात कर रहा हूँ, अभी मैं किसी और स्ट्रक्चर की बात नहीं कर रहा हूँ। तो जब बात box culvert की आती है तो उसके लिए क्राइटेरियाज क्या क्या है डेप्थ फाउंडेशन के, है ना। तो उसके लिए क्या होता है कि किसी नॉर्मल सॉइल में अगर कंस्ट्रक्शन होता है तो जो हमारा प्रोटेक्टेड बेड लेवल है, प्रोटेक्टेड बेड लेवल से मेरा मतलब ये है कि जहाँ पे हम लोगों ने अप्रोन कर रखा है, फ्लोर प्रोटेक्शन बना रखी है, जो हम लोगों ने वाटर से बचाने के लिए, कि जो हम लोग फ्लोर अप्रोन वगैरह बनाते हैं, फ्लेक्सिबल अप्रोन बनाते हैं, कर्टन वाल बनाते हैं, तो हम क्या बनाते हैं, उससे एक प्रोटेक्टेड बेड बनाते हैं। वो क्या होता है कि स्कोरिंग रोकता है। स्कोरिंग मतलब मिट्टी को वो खोदता नहीं है, जो पानी आता है ना, मिट्टी को अपने साथ में खोद खोद के बाहर के लेके नहीं जाता है। तो एक प्रोटेक्टेड बेड लेवल होता है। उस लेवल से अगर नॉर्मल सॉइल है तो नॉर्मल सॉइल के केस में दो मीटर की हम लोग डेप्थ ले सकते हैं मिनिमम। अगर फाउंडे अगर हमारा ऐसा सॉइल आ गया जो जिसकी बियरिंग कैपेसिटी अच्छा है, जो वहाँ पे फाउंडिंग जो स्ट्रेटा है वो अच्छा है, तो दो मीटर। अगर नहीं आया है दोस्तों तो आपको और ज़्यादा नीचे जाना पड़ सकता है, ठीक है ना। उसके अलावा अगर आप जब सॉफ्ट रॉक में करते हैं कंस्ट्रक्शन, सॉफ्ट रॉक के लिए भी क्राइटेरिया होता है। हार्ड रॉक मतलब जो अपना काला पत्थर देखा है ना आपने, वो हार्ड रॉक होता है, और सॉफ्ट रॉक जो बिल्कुल जिसमें से पपड़ी पपड़ी अलग निकल जाती है, वो एक सॉफ्ट रॉक होती है। उस केस में क्या होता है दोस्तों, उस केस में जब आपका प्रोटेक्टेड बेड लेवल होता है तो उससे आपको 1.5 मीटर नीचे जाके excavation करना पड़ता है, है ना। मतलब मिनिमम जो डेप्थ है वो 1.5 मीटर आपकी रहती है उस केस में। किस केस में? सॉफ्ट रॉक के केस में। और यही केस जब हार्ड रॉक का होता है, हार्ड रॉक का होता है तो कैसे भी करके आपको बाय एनी मीन्स, अगर आपको वहां पे ब्लास्टिंग भी करनी पड़े, कंट्रोल ब्लास्टिंग कीजिए, चाहे कुछ भी कीजिए, या ब्रेकर से तोड़िए पत्थर को, क्योंकि काला पत्थर बहुत ज़्यादा मजबूत रहता है, उसको टूटने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। कभी कभी तो ब्रेकर चलते चलते हाइड्रोलिक पंप तोड़ देता है अपने, मतलब जो हाइड्रोलिक पाइप्स रहती हैं वो टूट जाती हैं ब्रेकर्स की। तो उस केस में दोस्तों क्या होता है कि हम लोग ज़्यादा नीचे जा नहीं सकते। और उसके लिए क्राइटेरिया भी क्या है कि आपको मिनिमम 600 mm जो प्रोटेक्टेड बेड लेवल है उसे 600 mm नीचे की तरफ जाना है, उससे ज़्यादा आप लोग नहीं जा सकते। उस केस में आप लोग कर्टन वाल भी उसी हिसाब से बनाएंगे, प्रोटेक्ट बेड भी उसी हिसाब से आप लोग कंस्ट्रक्ट करते हैं, क्योंकि उतना नीचे नहीं जा सकते हैं। अगर आपको जाना ही है, प्रोटेक्शन बेड मान लीजिए कंसल्टेंट नहीं मान रहा है कि नहीं आपको कर्टन वाल इतनी डेप्थ में लेके जानी है, जो टू मीटर क्राइटेरिया दिया गया है अप स्ट्रीम में और डाउन स्ट्रीम में जो 2.5 मीटर का क्राइटेरिया दिया गया है उसको आप लोगों को अडोप्ट करना ही है, तो फिर आपको वहाँ पे ब्रेकिंग करके और पूरा नीचे तक फाउंडेशन में जाना ही पड़ेगा। तो ये दोस्तों तीन क्राइटेरिया होते हैं, सॉइल के लिए दो मीटर और जो सॉफ्ट रॉक होती है उसके लिए 1.5 मीटर और जो हार्ड रॉक होती है उसमें हम लोगों को मिनिमम 600 mm फाउंडेशन ले जाना ही पड़ता है प्रोटेक्टेड बेड लेवल के नीचे। या फिर अगर प्रोटेक्टेड बेड लेवल नहीं है तो जो आपका स्कोर लेवल है, स्कोर लेवल मतलब जहाँ से मिट्टी खुदना बंद हो जाए, है ना, प्रोटेक्टेड स्कोर लेवल, जो आपका मिट्टी खुदना बंद हो जाए उस लेवल से दो मीटर नीचे या फिर 1.5 मीटर नीचे या फिर 0.6 मीटर नीचे। तो इस तरीके से तीन क्राइटेरियाज होते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। समझ में आ गए हों तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए इस वीडियो को और देखते रहिए civil Gyaan.